नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज हम बनाएंगे मटर पनेरी तो चलिए सुरू करते हैं एक चम्मस देल, आदा चम्मस जीरा, कुछ खड़े मसाले हैं चार मीडियम साइज की प्याज दस से बारा लसन, एक इंच अदरक्का दो हरी मिर्च, दस से बारा काजू, चार मीडियम साइज की टमाटर एक चम्मस नमक तो पांस मिनट के लिए ढखकर रखा है तो ये देखें टमाटर गल चुके हैं, अब इनको पीस लेंगे तीन बड़े चम्मस तेल, आधी किलो मटर हलका सा फ्राई करेंगे तेज पत्ता आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये जो मसाला हमने बनाया था वो डाल रहे हैं अच्छे से मिला देंगे तेल में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर हमें मसाले को तब तक भूनना है जब तक मसाले में से तेल न निकलने लग जाए तो तेल निकल चुका है अब इसमें मटर और पनीर डाल देंगे 200 ग्राम मैंने पनील लिए है एक ग्लास पानी पांच मिनट के लिए ढख कर धीमी आज पर पकाएंगे तो ये देखिए तेल निकल रहा है दो मिनट के लिए फिर से ढख देंगे और दो चम मच क्रीम हरी धनिया डाल देंगे तो मटर पनीर बनके तयार हो गई है बाउल में निकाल लेंगे धनिया से गानिश कर लेंगे वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और बेल एकन की बटन दवाएं